Coronavirus को फैलने से रोकने के लिए Mumbai में महाराष्ट्र सरकार की मंत्रालय बिल्डिंग में साफ सफाई का काम जोरों पर दिखा, जहां मुख्यमंत्री, मंत्री और आला अधिकारी तो बैठते ही हैं, इसके अलावा पूरे प्रदेश से आम लोग भी वहां अपने काम करवाने के लिए पहुंचते हैं। ऐसे में कोरोना वायरस से बचने के लिए पूरी इमारत को सैनिटाइज किया गया। एक सफाई कर्मचारी फर्श पर पोछा लगाती दिखी तो कुछ एस्केलेटर की हैंडरेल पर कपड़ा मारती नजर आई। पिलर और रेलिंग भी साफ की गई। ये पूरा काम हाथों में दस्ताने और चेहरे पर मास्क पहनकर किया गया।
सरकार इसको बहुत ही सीरियस ले रही है। सरकार ने सिर्फ मंत्रालय ने जहां जहां भी पब्लिक का आना जाना होता है वो सारी जगहों पे डिसेंट्रलाइजेशन किया जा रहा है।
एहतियात के तौर पर मंत्रालय बिल्डिंग में जाने वाले लोगों पर भी बंदिश लगा दी गई। इस वजह से जहां रोजाना हजारों लोगों की चहल पहल रहती थी, वहां कुछ लोग ही नजर आए।
मंत्रालय में पूरे प्रदेश भर से हजारों की संख्या में लोग रोज आते हैं, लेकिन फिलहाल मंत्रालय में पब्लिक एंट्री बंद कर दी है। यहाँ पर एक लंबी लाइन लगी होती थी दो बजे के बाद से, और जिसके पास परमानेंट पासेस हैं उन्हीं को अलाउड किया जा रहा है।
वहीं महाराष्ट्र में कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए परिवहन विभाग ने बसों की साफ सफाई का काम तेज कर दिया। साथ ही विभाग ने बसों में यात्रियों के लिए सैनिटाइजर के इस्तेमाल का भी फैसला किया ताकि कोरोना वायरस को फैलने से रोका जा सके। इसके लिए हर फेरे के बाद बसों को सैनिटाइज किया जा रहा है। महाराष्ट्र के परिवहन विभाग की तरफ से कई टीमें अलग अलग डिपो में तैनात की गई हैं, जिनका काम ये देखना है कि बसों की साफ सफाई अच्छे तरीके से हो।
इस वक्त हम खड़े हैं Mumbai के एस टी बस डिपो जो है वहां पर, जहां आप देख सकते हैं कि सफाई अभियान जो है वो यहां पर चल रहा है। आप देख सकते हैं कि कर्मचारी जो है वो मशीन का इस्तेमाल करते हुए हर एक वो सफाई, हर वो कॉर्नर साफ कर रहे हैं जहां पर ज्यादातर लोग जो है वो आसपास जो है वो आते हैं।
परिवहन विभाग की बसों के अलावा Mumbai में बेस्ट की बसों को भी हर फेरे के बाद सैनिटाइज करने के आदेश हैं, जिसमें सफाई कर्मचारी लगातार जुटे हुए हैं।
जैसे कि ये बार है, ये गार्डरेल है, तो इसकी भी साफ सफाई पे हमने विशेष रूप से ध्यान दिया है। और प्रवासी जब अंदर आके बैठ जाते हैं तो उनको पहले सैनिटाइजर दिया जाता है और उनको हाथ साफ करने के लिए बोला जाता है।
बसों में सफर करने वाले यात्रियों को सैनिटाइजर भी दिया जा रहा है ताकि कोरोना वायरस को फैलने से रोका जा सके। महाराष्ट्र में अब तक कोरोना वायरस के उनतालीस मामले सामने आ चुके हैं और उससे एक की मौत हो चुकी है। कोरोना वायरस से निपटने के लिए उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में भी ट्रेनों को सैनिटाइज करने का काम तेज कर दिया गया। स्वास्थ्य मंत्रालय और रेलवे बोर्ड ने सभी ट्रेनों में साफ सफाई पर खास ध्यान देने के निर्देश दिए हैं, जिसका असर देहरादून रेलवे स्टेशन पर भी देखने को मिला। रेलवे के कर्मचारियों ने स्टेशन पर पहुंचने वाली हर ट्रेन को अच्छी तरह से साफ करने के बाद कोरोना वायरस से बचाव के लिए दवा भी छिड़की।
गाड़ियों की साफ सफाई का विशेष ध्यान रखा जा रहा है यहाँ पे इस समय, खासकर मतलब कोरोना वायरस के उसमें, और दवाइयों का छिड़काव और जो भी हमारे केमिकल्स हैं उनका हम बहुत प्रॉपरली इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पे सभी गाड़ियों के लिए।
यात्रियों को कोरोना वायरस से जुड़ी जानकारी देने के लिए स्टेशन पर एक हेल्प डेस्क भी बनाया गया, जबकि स्टेशन पर आने वाले यात्रियों को हाथ साफ करने के लिए सैनिटाइजर भी दिया गया। अधिकारियों ने दावा किया कि यात्रियों की सुरक्षा के लिए विशेष सावधानी बरती जा रही है।
लिफ्ट हैं या एस्केलेटर्स हैं, हमारे टिकट काउंटर्स हैं, रेलिंग्स हैं, इनको लगातार जो है वो सैनिटाइज़ किया जा रहा है टाइमली।
Coronavirus के बढ़ते मामलों के बाद दिल्ली मेट्रो को भी सैनिटाइज किया गया। दिल्ली मेट्रो से हर रोज लाखों लोग सफर करते हैं और इसलिए लोगों में इस संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए दिल्ली मेट्रो की हर ट्रेन को सैनिटाइज करने का काम शुरू किया गया। इसके लिए सैकड़ों साफ सफाई कर्मचारियों की मदद ली गई। सफाई कर्मचारी ट्रेन के हर हिस्से को साफ करते नजर आए। इस दौरान कुछ सफाई कर्मचारी ट्रेनों की सीटों, दरवाजों, खिड़कियों और उनमें लगे शीशों को कपड़े से पोंछते दिखे, जबकि कुछ लोग फर्श को रगड़ रगड़ कर साफ करते रहे। इसके साथ ही मेट्रो स्टेशनों को भी सैनिटाइज किया जा रहा है। साफ सफाई कर्मचारी मेट्रो स्टेशनों की रेलिंग, टिकट काउंटर और टोकन वेंडिंग मशीन समेत हर चीज को सैनिटाइज करने में जुटे हैं।